Hi hello अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह ताला ठीक होंगे। आप सभी को ईद अल अज़हा की बहुत सारी मुबारकबाद। Welcome to my YouTube channel Pink Beauty. आज की हमारी वीडियो है Pimples यानी कि मुहासों को लेकर। सबसे पहले हमें ये जानना है कि ये Pimples होते क्यों हैं। जब हमें कहीं जाना होता है या शादी पार्टी में जाना होता है तो ये Pimples हमारी स्किन पर सामने नुमाया हो जाते हैं। हमारी स्किन में असल में होते हैं छोटे छोटे पोर्स, जिनके नीचे सीबेसियस ग्लैंड होती है, जिनसे सीबम यानी कि ऑयल प्रोड्यूस होता है। ऑयली स्किन पर ये ज्यादा सक्रिय होते हैं। स्किन की अच्छे से सफाई न करने से पोल्यूशन की वजह से गंदगी जमा हो जाती है वहां, जिससे ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स और दाने बनते हैं। ये एक इन्फेक्शन है जो छूने से और फैलता है, तो इसे कभी भी छूने की और फोड़ने की कोशिश ना करें, वरना बैक्टीरिया और भी ज्यादा फैलेगा और आपके मुहासे और बनेंगे। तो चलिए चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। हमें चाहिए एलोवेरा का जूस। ये एलोवेरा का जूस मैंने अपने प्लांट से निकाला है। अगर आपके घर में प्लांट्स है तो उससे निकालिए, नहीं तो रेडीमेड भी यूज कर सकते हैं। फिर हमें चाहिए इसके लिए नींबू। नींबू के क्या फवायद हैं आप सभी इससे अच्छी तरह से वाकिफ हैं। ये बैक्टीरिया को भी खत्म करता है और मुहासों को भी दबाता है। तीसरा और सबसे खास इंग्रेडिएंट्स है जो मुहासों पे बहुत अच्छा काम करेगा, ये है टी ट्री ऑयल। ये टी ट्री ऑयल आप किसी भी साइट पर या अमेज़न से जाकर परचेज कर सकते हैं। इसकी बहुत कम क्वांटिटी, कम मिकदार लगती है। ये एक छोटा बॉटल आपका साल भर तक चल सकता है। तो चलिए चलते हैं रेमेडी बनाने की तरफ। सबसे पहले आपको कम से कम 3 चम्मच एलोवेरा जूस ले लेना है। फिर इसमें हमें ऐड करना है नींबू का रस। ये भी करीब 1 चम्मच के करीब आप ले लीजिए। इसकी क्वांटिटी यही रखिएगा। आप क्यों आ जाती हैं बीच में। फिर इसमें ऐड करेंगे हम tea tree oil. Tea tree oil का बस एक ही बूंद आप डालें इसमें। इस रेमेडी के लिए एक बूंद इनफ होगा, ज्यादा मत डालिए क्योंकि ये थोड़ा सा तेज होता है, क्योंकि इसमें lemon भी है तो आपको जल भी सकता है। इस रेमेडी को आप मिलाकर अच्छे से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। इसको इफेक्टिव एरिया पर आपको डेली बेसिस पे लगाना है, एक भी दिन गैप मत कीजिए। इससे आपके दानों पर बहुत जल्दी रिजल्ट दिखने लगेगा। और जब भी आप इसको लगाएं तो चेहरे को पहले पानी से या फेस वॉश से वॉश कर लीजिए। साफ चेहरे पर ही इसे लगाइएगा।
ये तो थी हमारी आज की पहली रेमेडी। अब चलते हैं हम अपनी दूसरी रेमेडी की तरफ, जिसके लिए हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी का पाउडर। इस पाउडर को अपने घर में ज़रूर रखा कीजिए क्योंकि ये बहुत काम का पाउडर है। फिर हमें चाहिए हल्दी का पाउडर। हल्दी के कितने सारे फ़वायद हैं, ये एक जादुई चीज़ है जिसे बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर हमें एक चीज़ चाहिए, ये है पुदीने का रस। इसको ताज़ा निकाल लीजिए। ये फेस पैक आपको बहुत कूलिंग इफेक्ट देगा इंशाअल्लाह ताला और मुहासों पे बहुत अच्छा वर्क करेगा। इसके लिए आप एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी का ले लीजिए और इसमें ऐड करिए इतना, यानी कि दो पिंच हल्दी का। फिर इसमें ऐड कर देंगे हम करीब 3 चम्मच पुदीने का रस। पुदीने का रस और मुल्तानी मिट्टी काफ़ी ठंडक देती है स्किन को, इसलिए जिनके बहुत ज़्यादा पस होता है, दानों में दर्द होता है, तो उनके लिए ये फेस पैक तो समझ लीजिए कमाल है। इसको हफ्ते में 3 बार यूज़ करना है। इससे आपको दर्द में भी राहत मिलेगी, इससे आपके चेहरे को ठंडक भी मिलेगी, जिससे दानों पर बहुत असर होगा। अच्छा, सबसे पहले मैं आपसे एक चीज़ शेयर ये कर दूं कि किसी भी रेमेडी को आप कम से कम 15 से 20 दिन ज़रूर इस्तेमाल किया करिए। अगर आपको अपने मुहासे जड़ से ख़त्म करना है तो ये दोनों रेमेडी जो मैंने आपके साथ अभी शेयर की है, तो इसे लगातार कम से कम 20 से 25 दिन ज़रूर रेगुलर बेसिस पर यूज़ कीजिए। इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा जल्दी और अच्छा रिजल्ट मिलेगा और इससे दाग भी कम होंगे आपके, जो मुहासे अक्सर जाने के बाद छोड़ जाते हैं। तो ये तो थी हमारी रेमेडी। टी ट्री ऑयल मुहासों पर बहुत अच्छा वर्क करेगा। हल्दी जो कि एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगस होती है, ये सारी चीजें मुहासों का नाश मिटा देंगी इंशाअल्लाह ताला। अब हो जाती है मुहासों के लिए कुछ बहुत ज्यादा असरदार टिप्स। जितना हो सके आप पानी पीजिए, Pimples को फोड़िए नहीं, चेहरे को बार बार हाथ मत लगाइए, जितनी बार हो ठंडे पानी से अपने चेहरे को वॉश कीजिए। कम से कम 2 बार फेस वॉश जरूर कीजिए। मिर्च मसाला कम खाएं, ये नहीं कि बिल्कुल बेमर्जा खाना खाएं, बस मसाले और ऑयल को थोड़ा कम कर दीजिए। अच्छा, एक रेमेडी सुनकर अजीब लगेगा बट बहुत पावरफुल है। आपको सुबह की बासी थूक इसे भी आप दानों वाली जगह पर लगाएं, बहुत जल्द सूखने लगेगा। सलाद और फल खूब खाएं और कोई भी केमिकल प्रोडक्ट या कॉस्मेटिक यूज ना करें। रात में सोने से पहले मेकअप को जरूर उतार कर सोएं, इससे Pimples बहुत जल्दी निकलते हैं। इन सारे टिप्स को अगर आप फॉलो करते हैं और बताई गई रेमेडी को यूज करते हैं तो बहुत जल्दी ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आज का वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो गुजारिश करती हूँ कि मेरे PINK Beauty चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दुआ करती हूँ अल्लाह ताला इस मुश्किल वक्त में कोरोना से तमाम लोगों की हिफाजत फरमाए, आमीन। अब दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज शहजादियों।